ये जो है दोस्तों बैंकॉक यानी थाईलैंड के सीन है। ये बंदरों मातम मचा चुकी है, हजारों की संख्या, हजारों से भी ज़्यादा संख्या है इनकी। इस तरफ आप लोगों को दिख रहा होगा कि मंदिर है। ये जितने भी पर्यटक स्थल थे इन सभी पर बंदरों की जनसंख्या मैक्सिमम यानी कि अधिकतम थी, जो अब जो है ये भूख एक रोटी के पीछे हजारों बंदर लुबुक चुके हैं। यानी कि आप लोग समझ चुके समझते हैं कि एक रोटी के पीछे देख रहे हैं कितने बंदरों ने मातम मचा चुके हैं। यानी कि इन लोगों को भी समझिए कि भूख से ही आधी दुनिया तबाह हो चुका है, क्योंकि मनुष्य जो है इन पर ध्यान देते थे और जो भी फल फूल बेचते थे तो वो एक न एक खिला देते थे, जैसे केला। और आगे की बात ये है कि ये जो है ये आप लोगों को जो है दर्शाया गया है, सो आप लोगों के लिए मैं बता चुका हूँ कि यह जो है कितनी आसानी से घूम रहे ये जानवर। और ये जानवर दिख रहा है कि बाइक जा रही है और ये जानवर घूम रहे हैं। ये भारत का सीन है, क्योंकि आप लोग वर्दी से भी पकड़ सकते हैं। और ये जो है जापान का सीन है। जापान में भी पशु पक्षी सभी सड़कों पर उतर चुके हैं। और ये जो है ये ऑस्ट्रेलिया का सीन है। ये ऑस्ट्रेलिया में जो है सभी जानवर दिख रहे हैं, बिल्डिंग के सामने एकदम प्यारा सा नन्हा सा तरीका से खेल कूद रहे हैं। ये सभी जो है अपने जगह और स्थान को मतलब पहचान चुके हैं कि मेरा स्थान यहीं पर था, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हम लोग इनका स्थान ग्रहण कर चुके हैं। और जब तक हम लोग इनको अपना अपनी तरफ से जो भी भोजन के रूप में कुछ न कुछ खिलाते थे, जब इनको नहीं मिल पाया तो ये सभी रोड पर उतर चुके हैं। और रोड में जितने भी मनुष्य जब चार पांच आदमी जब घूमते थे तो एक जानवर जो है उनसे डर जाते थे, और वो डरने के बाद वो डरने के बाद वो भाग जाते थे। अब जो है एक भी मनुष्य यानी एक भी आदमी सड़कों पर नहीं चल रहे हैं, वही जानवर जो है अनेकों की संख्या में और पशु पक्षी अनेकों हजारों की संख्या में उतर चुके हैं, वो सभी घूम रहे हैं। यदि ये सभी जानवर सड़कों पर अगर घूमते रहे तो ये भी भूख से मर जाएंगे, क्योंकि ये जो है जानते थे कि ये रात के अंधेरी रातों में मतलब निकलते थे खाने पीने के लिए सड़कों पर, तो कुछ ना कुछ इन्हें मिल जाते थे। अब जो है वो नहीं मिल पा रहा है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि यदि आपके निकट यदि कोई भी जानवर भूखा आए तो उन्हें जो कुछ भी हो, थोड़ा सा भी हो, आधा रोटी हो, वो ज़रूर आप लोग खिलाएं, क्योंकि जब वो नहीं रहेंगे तो हम लोगों का अस्तित्व सफाई अंत में आ जाएगा, यानी कि हम लोगों का भी अंततः हो जाएगा। तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि एक भी पशु पक्षी को आप लोग ख्याल में रखिए और जितना हो सके उतना ध्यान दीजिए और उनको जो हो सके वो सहायता कीजिए। जय हिंद।